पूरी दुनिया में केवल पिता ही एक ऐसा इंसान होता है जो यह चाहता है कि आप उससे भी स्यादा काम्या बनो यही नहीं इस दुनिया में अगर बिना स्वार्थ की तुमसे कोई प्रेम करता है न दुग वो है तुमारे माबाब इस भी हमीशा उनकी कद्र जरूर करना क्योंकि वही है जिन्होंने अपना सब कुछ वड़कर आपको अपना सब कुछ दिया है अपने वियस्त जीवन में से थोड़ा समय निकालकर अपने माबाब को जरूर की जीदा क्योंकि यह वहीं लोग है जिन्होंने आपकी बाते तक सुनी थी जवाब बोलना भी नहीं जानते थी अगर कभी माबाब तुम पर गुस्सा करें दूस बात का बुरा मत मानना क्योंकि वह गुस्सा नहीं बलकि अपना पन है उन्हें तुमारी फिक्र है ये कित्रत कड़वा सच है कि माबाब की जिन्दगी फुसर चाती है बच्शों की जिन्दगी बनाने में और वो बड़ा होकर यह कह देता है कि आपने मिरे लिए किया ही क्या है शोयाद लोगी बात भूर जाते है कि मिलने को तो हजार उलू मिलते है लेकिन हजार गल्तिया माफ करने वाली माबाप फिर नहीं मिलते हैं दोस्त याद रखना पिता वो है जिसके होने का हैसास कोभी नहीं होता लेकिन ना होने का हैसास बहुत होता है पिता का प्यार मुस्त में मिलता है शायद इसी लिए उसकी कोई कदर नहीं बाकि इस दुनिया में तो हर रिष्टी की कुछ न कुछ की में जरूर चुकानी पड़ती है दुनिया भर कर रिष्टे नवा कर यह जाना कि माबाप की सवाई अपना कोई नहीं होता जिन कोई सच्चा ही मालूम है वो दुनिया में सबसे ज्यादा कुछ नसीब है और जिनोंने सच को चानते हुए भी अपनी आँगे बंद कर ली है दुनिया में शायद उन से ज्यादा पर नसीब होई नहीं इसीजे कभी अपनी सबान की तेजी अपने माबाप कर मत चलाना तो कि यह वही लोग है जिनोंने तुमकों बोलना से खाया है हमेशा अपने पिता पर सम्मान करना क्योंकि पिता उस पिरी की तरह होता है इसकी चाहों में पूला परिवार सूप से रहता है अबर पोई पूचे तो यह मत कहो कि मेरे माबाप मेरे साथ रहते है बल्कि करव के साथ यह कहो कि मैं अपने माबाब के साथ रहता हम यह दुनिया का करवा सच है कि माबाब की नसियत सब को बुरी लगती है और माबाब की वसियत सब को अच्छी लगती है दोस्तो वीडियो कें तुम्हें बस इतना कहना चाहूं है कि अपने मावाप पर इतना विश्वास करो जितना दवाईयों पर करते हो बेशक कर भी हो में लेकिन आपनी ये फ्राइदे मंद भी हो में दोस्तों अपने मावाप से प्रेम कीची अपने परिवार से प्रेम कीची किसी ने कितना सुन्दार लिखा है प्यास टी घजब की मगर पानी में जहर था पीते तो मर जाते ना पीते तो प्यास से मर जाते बस यही दो मसले जिन्दधी भर ना हल हुए ना नीड पूरी हुई ना खाब मकमल हुए वक्त ने कहा काश थोड़ा सबर किया होता सबर ने कहा काश थोड़ा और वक्त दिया होता दोस्तो माना जिन्दधी आसान नहीं है लेकिन ये भी याद दखिए कि जिन्दधी ने आपको जो दिया है ऐसे कई बतनसीम है जिनको उफूर तक हासिल नहीं है तो दोस्तों सकारत्मक सूच के साथ अपने लक्ष की तरफ परते जाहिए सबलता असर कीजिए मगर अपने माबाप को मत भूलिए जिनका सबसे बड़ा हाथ रहा है आपकी सबलता में मैं मिलूँ आपसे कफिर विडियो में जो कि जीवन न सकारत्मक पूचा को भर दे और आपको दिखाए एक सही दिशा सुनते रहिए मन की आवाज